हेलो गाइज वेल्कम बेक टू माइन यूट्यूब वीडियो नेना शोना व्लोग तो आधना मैं बहुत जादा बोल हो रहे थी और यहां पर रहे शोना है तो अभी अना बाहर बारिश की हलकी हलकी पूले कि ती क्योंकि बाहर तो ऐसे यह भी समर चल रहे हैं तो बहुत ही जादा गर्मी होती है अभी बारिश के रहे तो हलका फुलका थंडा तो हुआ है लेकिन फिर भी अभी इभी हमनेटीस है अब मैं सोच गई हो कि बारिश हुआ है तो आज क्यों ना कॉफी बनाया जाए तो सोना तो अभी बाहर बारिश हो रहे थी तो सोना मुझे तो बहुत जादा मन कर रहा है कि कॉफी बना लेते हैं कि ऑ अवके यहार फेटेश हों गाड़ के बनाते हैं हाँ बनाते है चल्ले स्टा करते है यहीं ।ो शोना इस रेसिपी को कैसे बनते हैं वो तो मुझे नहीं पता है उ Sr. Pta है में मुझे यह रेसिप तो पता है यही थे औरिव्श हूं सो ग्67 दिश्ट एक्तरा होillas तो रेसिपी को स्टाइट केलो सबसे पहले हमें चाहिए कॉफी, शुगर और थोड़ा सा दाल रहा है मिक्स कर दिए हमें मटा दोगी सबसे मोस्त इंपोर्टन्थी हमें चाहिए मेल अफ़ोर्स तो वोल हमें रखा हुआ है इसको गरब दा जेते हैं वेल, मिल्क तो मारा गरब हो चुका है सो अभी मैं कॉफी डाज़ी इस गोल में हमें चाहिए थोड़ी पाउडर चुका तो उसके लिए मैं को लापे मिक्सर में इसे ग्राइं कर दोगा है वेल गाईज हमें शुगर को ग्राइं को कर दिया है अब मैं इसको इसमें ट्रांस्टरा दर रही हूँ सो वेल, यहां पर मैंने शुगर दो डाल चुका है अब कॉफी में हमें थोड़ा-थोड़ा करके शुगर मिक्स करना है और थोड़ा-थोड़ा वाटरा आइप करना है इसको मिल्ट करके एक बहुत अच्छा लएक बाटर टाइप करना है और बहुत ही टेस्टी दगए लगा हूँ इस तहाँ हमने तीन चीजे ले लिए तो इसमें हमने लिया है कॉफी यहां पे लिन शुगर और यह वाटर अब मिल्क तो गरम हो चुका है तो अभी हम इस कॉफी में थोड़ा सा पहले शुगर आप करेंगे थोड़ा सा वाटर ऐसे थोड़ा थोड़ा करकर के हमें कॉंटिटी बढाती जानी है और मिक्स करकी यह पहुत ही अच्छा बैटर हो जाएगा अच्छा में थोड़ी शुगर भी आट करी थी अच्छा वाटर और देखिए इसका पुड़ा कलर चेंज हो चुका है इसको भी हमें गुमाते रहना है ताकि यह बहुती थिक टाइप का क्रीम बन जाया इस तरह से आपको शुगर आड़ करते जाना है और उसकी साथ में थोड़ा सा वाटर जादा नहीं क्योंकि थिक नहीं हो पाया क्योंकि नहीं होता है इस पर महनत तो लगती है बट यह महनत ना लास्ट में बहुत एक्छा लगता है मैंने भी एक बार साथ बहुत पहले डार्वना कॉपी नेरा जीली को भी पिलाई थी और उसको बहुत पसंदाई थी या तोना, यू आप्सुटली राइट लाइट क्योंकि नाइस, हम मिक्स करते करते कॉपी किंचन से लिविंग रूम तक आचके हैं अभी मैंने थोड़ा नेरा जीली को दिया थोड़ा थोड़ा ट्रायल लेले कि कैसे भनानी है तो अभी बहुत ही ठिक का रिससेंट ही हो चुकी है तो थोड़ा शुगर लगेगा इसमें तो आप तो जल्दी अपडेट करतें चुलाँ अब आचका है हमारा में पार जो है मिक्स करना सो बेसिकली हमारे पर कौफी का बाटर बन चुका है यह रहा मिल्क सो मिल्क और इन पनों को मिक्स कर देंगे इस यूटेंसल तो प्रेट जीती इसमें थोड़ा सा मिल्क डाल तो पहले या इसमें मैंने इसलिए डाला ताकि यह थोड़ा ऐसा लाइट हो जाए और जो मुव करने में खुड़ा आसानी हो कि अब ही मैंने मिल्क और कॉफी का जो बाटर हमने मनाया था उसे मिक्स कर लिया है और अब मैं इसको इसमें ट्रांस्वर करूंगी अभी हमने इस लास को डेकोरेट कर दिया है हर्षी के साथ अभी मैं इस कॉफी को इसमें पूल कर देती हूँ निना दीदी, can you hold this for me? Okay इसमें आप आइस्ट्यूग्स री डाल देंगे इसमें आइस्ट्यूग्स री डाल देंगे इसमें आइस्ट्यूग्स झाल आइस्ट्यूग्स गय डिदी, इसे लाएवडिप खो इस आइस्ट्यूग्स अँर टेंगे कि अभी वुट, ईपक्ते हो रूख से वर्चान के जाएं, थे उड़ने, आपट, कर दू़ने तेस्थियों और र्चान के मैं जाएं, डशना के कि प्रचा अभर रहें, गार मैं तनी तेस्थयों, नेम् आपकी हो रहे खारें, एक वहाट रहें टीजरा कर सकते हैं, रहें ब मैं तो 10 आट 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 क्योंकि मुझे ये बहुत ही जादा टेस्टी लगा है तो गाइस अगर आपको हमारे ये छोटा सा गागोना कॉफी मेकिंग वीडियो अच्छा लगा हो सो प्लीष हमारे चानल नैना शोना ड connected की जिंगा तैसे हम दे ने नेट्ट सर गले Sun